हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप आज हम बात करते हैं अंसर इसेंशिया जो की सेक्टर 67 के अंदर है और अंसर का ही वर्सालिया जो की सेक्टर 67A के अंदर है आईए हम देखते हैं ये प्रोजेक्ट कैसा है और क्या हमें यहां पर प्रॉपर्टी खरीदनी चाहिए यहां फे नहीं खरीदनी चाहिए चली दोस्तों हम स्टडी करते हैं सबसे पहले दोस्तों ये प्रोजेक्ट जो है ये डिवाइड़ है A, B, C, D, E, F, G, H यानी की आठ पार्ट्स में डिवाइड़ है जो A ब्लॉक है इसके अंदर टोटल है एक से लेकर पांसों प्लॉट्स जो B ब्लॉक है इसमें है पांसों एक से लेकर एक हजार नमबर के प्लॉट्स C block के अंदर 1001 से 1500 नंबर के plots D के अंदर 1501 से 2000 के नंबर के plots E के अंदर 2001 से 2500 के नंबर के plots F में 2501 से लेकर 2999 नंबर के plots G के अंदर 3000 से लेकर 3999 के नंबर के प्लॉट्स और H के अंदर 4000 से लेकर 4999 नंबर के प्लॉट्स यानि कि let's say कोई आपको बोलता है आपका प्लॉट नंबर है 4001 तो आप समझ लीजे आपका ये H ब्लॉट्स है कोई बोलता है 30000 तो आप समझ लीजे यह आपका G-Block का है ठीक है दोस्तों अब हम देखते हैं कि यह किस तरीके से divided है Essentia और वर्सालिया के अंदर यह सारा एरिया Essentia का है आप यहां पर देख सकते हैं यह एक dotted line है तो यह जो dotted line है इस line के उपर की तरफ यह है Essentia और इस line के नीचे की तरफ यह है वर्सालिया इस project के अंदर nursery school है, cratch है, taxi stand है community center है, commercial है, dispensary है, primary school है, club है STP, high school और National Health Vision के भी products है तो आईए दोस्तों, अब हम देखते हैं इसके sizes क्या क्या है सबसे पहले हम लेते हैं, इसका size जो है 60 square yards, दूसरा 66 square yards, तीसरा 182 square yards, उसके बाद 251 square yards, next 270 square yards, 300 square yards, 330 square yards, 350 square yards फिर नेक्स आता है, 374 square yards, 420 square yards, 480 square yards, 500 square yards 600 square yards, 1000 square yards, 1124 square yards, और फाइनली 1200 square yards यानि ये इनके plot के sizes हैं, यहाँ पर जो दिये गए हैं, ये सारे plot के size दिये गए हैं in terms of meters, square meters, मैंने अभी आपको जो बताया है, इसको convert करके square yards के अपना है, आप देखें ये रहा, taxi stand, ये रहा, high school, community center, commercial, commercial, एक और commercial, clubhouse, primary school, dispensary, dispensary, stp, stp, taxi stand, crutch, primary school, तो देखें दोस्तों, project के अंदर practically सारी facilities available हैं, अब जैसे आप यहाँ से enter करते हैं, immediately शुरू में दो पार्क आ जाते हैं, एक यहाँ पे छोड़ा सा पार्क आ जाता है, फिर यहाँ पे पार्क आते हैं, इसको वो यह लोग बोलते हैं, O2, फिर दो छोड़े छोड़े पार्क, यहाँ पर भी छोड़ा पार्क, फिर इस पार्क को वो यह लोग बोलते हैं, O3, इसको बोलते हैं, tranquil group है । इको गरूफ ये भी इनके दे छोड़े छोड़े parks दिये हुए है। kings park, queen's park तो दोस्तों इन्हों ने जो बड़े parks है उनको कुछ कुछ नाम दिये हुए हैं और जो छोड़े parks है वो कोई 0.2 एकर से लेकर 0.5 एकर या पॉइंट सेवन एकर तक के छोड़े-छोड़े कई सारे इसके अंदर पार्क्स भी है तो फ्रेंट्स अगर देखा जाए इसकी लोकेशन के बारे में तो ये बेस्ट टेक पार्क व्यूस पार नेक्स्ट के बिलकुल साथ में है और इसके दूसरी तरफ एंट्रियम मरले में है इसके सामने ये 60 मीटर वाइड रोड है और प्रजेक्ट के अंदर काफी सारी 24 मीटर वाइड रोड और 18 मीटर वाइड रोड है अब हम बात करते हैं इसके इदर बैक स्राइड में इसको हम बोलते हैं आज की डिट में जेल रोड ये भी हमारी 90 मीटर वाइड रोड है और ये हमारी सोना रोड तो यानि कि एक तरफ इसमें सोना रोड है दूसरी तरफ आपकी 90 मीटर वाइड रोड है तीसरी तरफ आपकी 60 मीटर वाइड रोड है यहां पर अलग-अलग प्र प्राइम लोकेशन की उपर हम बैठे हैं यहां पर एक एवरेज जो प्राइस है प्रॉट्स का वो लाख रुपे से उपर है लेकिन आज की डेट में 3 सेप्टेंबर 2020 को जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं उस टाइम पर इसके प्रॉट का रेट बहुत ही रीजनेबल है और अगर वसालिया में बात करें तो 55 से 60 की रेंज में आपको प्लॉट मिल जाता है आज की डेट में दोस्तों मैं दुबरा डेट रिपीट कर रहा हूं कि हो सकता है कि आप फूचर में ये वीडियो देखें तब शायद ये रेट ना रहें आज है 3 सेप्टेंबर 2020 जब य मैं आप से रिक्वेस्ट करूंगा अगर आपको ये प्लॉट लेना है तो आप जल से जल मुझ से मोबाइल पर दिये हुए नंबर पर कॉंटेक्ट करें थैंक यू फ्रेंड्स वेडिंग फॉर यर पॉल थैंक्स और बाबाई